हे दोस्तो नमस्कार मैं आपका दोस्त इंजीनर कुमार मनीस बहुत बड़ी वेकेंसी लेकर आ चुका हूँ शिरिफ दस्मी पास वालों के लिए अगर आप लोग दस्मी पास हो तो इस फार्म को अपलाई कर सकते हो सभी राजियों के लिए बढ़ती रखी गई है सैली 32,150 रुपे यहां पे मिलने वाली है लेबराटरी अटेंडेंडेंट की वेकेंसी है नर्सिंग औरली की वेकेंसी है सभी लोग जो हैं यहां पे फार्म अपलाई कर सकते हैं आई यच बीए यस दिल्ली की तरफ से यह भरती निकाली गई है तो जॉब लोकेशन दिल्ली होने वाला है ए टू जेट पूरी जानकरी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं आप से रिक्वेस्ट है पूरा वीडियो जरूर देखिए चलिए हम आपको लेकी चलते हैं आप इसली नोटिफिकेशन पर दोस्तों यहाँ पर वेकिंसी सभी के लिए सभी कटिगरी के लिए रखी गई है जिसमें यहाँ पर दोस्तों देख सकती हो IH BAS की तरफ से यहाँ पर भरती निकाली गई है और यहाँ पर इसका देख सकती हो address, दिलसाद, गार्डन, जिल्ली पिनकोर यहाँ पर दिया गया है यहाँ से जो है भरती निकाली गई है और यहाँ पर जो है इसका विग्यापन संख्या 06, Oblix 2020 यहाँ पर देख सकती हो रखी गई है जिसमें नीचे देख सकती हो skill test जो होगा 5 सितंबर 2020 को होने वाला है reporting time साड़े 9 बज़े से लेकर साड़े 10 बज़े तक होने वाला है जिसमें skill test होगा आपका 5 सितंबर 2020 laboratory attendant की यहाँ पर 15 vacancy है UR के लिए 8 vacancy, SC के लिए 2 vacancy HD के लिए 1 vacancy, ABC के लिए 3 vacancy EWS के लिए 1 vacancy तो सभी के लिए जो है यहाँ पर vacancy रखी गई है 32,140 रुपे यहाँ के जो है salary मिलने वाली है आप सभी को और nursing और डर्ली की यहाँ पर 3 vacancy है UR के लिए सभी लोग apply कर सकते है जिसमें दोस्तों आपको हम बता दे अगर form ज्यादा आता है तो return test होगा और अगर form कम भरे जाते हैं तो आपका direct 5 सिदंबर 2020 को skill test होगा इसमें देख सकते हो laboratory attendant के लिए matriculation या equivalent with science subject दस्तों में अगर आपका science subject है तो आप लुग जो है इसके लिए form apply कर सकते हो 18 to 25 years से जो है यहाँ पर age limit रखी गई है normal के लिए और 40 years से रखी गई है general employee के लिए OBC के लिए 43 years रखी गई है employee के लिए 45 years रखी गई है CST वालों के लिए जो कि अगर आप लोग contract base पर कहीं पर या regular base पर दिल्ली में या किसी भी government of India में जो है आप लोग अगर सरकाई नोगरी कर रहे हो या private नोगरी कर रहे हो या संविदा पर कर रहे हो तो आप के लिए जो है age limit यहाँ पर ज्यादा होने वाली है normal के लिए 18 to 25 years रखी गई है इसमें जो है form apply कर सकते हो साथ यहाँ पे 3 vacancy है nursing orderly के लिए इसमें जो है middle class 3 years experience से होना चाहिए किसी भी अगर cleaning छेतर में जैसे कि अगर आप साफ साफ हाई के छेतर में अगर आपका 3 साल का नुभव है तो form को जो है apply कर सकते हो एजली मिर जो है बिल्कुल सेम है 32,140 रुपीर जो है यहाँ पे salary मिल रही है और साथी skill test जो होगा 59,2020 को होने वाला है ठीक है 250 रुपीर जो है यहाँ पे DD लगाना पड़ेगा आपका demand draft लगने वाला है 250 रुपीर का और यहाँ पे जो है address दे रखा है देख सकते हो DD किसके favor में तो director of IHBAS दिल्ली के favor में आपको यहाँ पे 250 रुपीय का लगने वाला है laboratory, attendant और nursing और यहाँ दोनों के लिए और यह जो भरती है 12 महिने के लिए होने वाली है 12 महिने contract बेस पर यहाँ पे आपको job मिलने वाली है तो यहाँ पे period of 12 months job होने वाला है आच्छे से जो है आप लोग यहाँ पे देख सकते हो साथी reporting time आप लोग याद रख लो यहाँ पे बोला जा रहा है ज्यादा form भरे जाते हैं तो आप return test होगा उसके बाद skill test होगा account form भरे जाते हैं तो आपका skill test होगा 5 सितंबर 2020 को नीचे form दिया गया है और 250 का duty बनवाना पड़ेगा duty बनवाने के बाद जो है form को apply कर सकते हो यहाँ पे पूरा address जो दिया गया है pin code भी दिया गया है तो speed post, registered post या by hand form को जो है यहाँ पे आप लोग apply कर सकते हो यह application दिया गया है नीचे description में निंग जबें जाएगा जाके यह notification डाउनलोर कर सकते हो इसके अलावा कोई भी क्योरी है कोई भी जानकारी है तो आप लोग नीचे comment कर सकते हो थैंक दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत सुक्रिया